गुड मॉर्निंग बच्चों। कक्षा पाँच, विषय गणित में अध्याय सोलह, ज्यामिति, इसका दूसरा भाग पढ़ेंगे आज हम। इससे पहले की वीडियो में हमने कोण को चित्र द्वारा समझा, समकोण, उससे छोटे और उससे बड़े कोण के बारे में हम पढ़ चुके हैं। आज हम समकोण, न्यून कोण और अधिक कोण को पहचानने से जुड़े अभ्यास कार्य करेंगे। तो देखिए, इन चित्रों को ध्यान से देखिए। आपको क्या करना है, जैसे इस तरह का कोई चौकोर कागज़ लेकर उसमें से इस तरह की गोल आकृति बनाकर उसे काट कर अलग कर लेना है। फिर इस गोल आकृति को इस तरह से जो डॉट डॉट के रूप में रेखा दिखाई हुई है तो दो पार्ट में इसको बांट लेना है और इसको मोड़ लेंगे। मोड़ने पर देखिए ये इस तरह से बनेगा। जब हम इसके दो बराबर भाग करेंगे तो मोड़ेंगे तो ये इस तरह से दिखेगा। फिर इसको एक बार और मोड़ लीजिए, जैसे यहाँ पर बिल्कुल बीच में से डॉट डॉट के द्वारा दिखाया हुआ है, वहाँ से जब हम इसे मोड़ेंगे तो ये कागज़ है इस तरह से दिखेगा। चार भाग हो गए इसके। जब हम इस तरह की आकृति को खोलेंगे कागज़ को तो वो इस तरह से दिखेगा। अब देखिए इसके चार भाग हो गए और चारों क्या है, बराबर हैं। बाद में फिर इसको इस चित्र में दिखाए अनुसार बीच में से यहाँ से कट कर लीजिए। अब इसके दो भागों में बंट गया ये, एक ये और एक ये। अब इसमें देखिए जो डॉट डॉट के द्वारा रेखा दिखाई हुई है वो इसको, इस भाग को दो टुकड़ों में बांट रही है। तो हमने पहले भी पढ़ा था कि कोई वस्तु जब चौथाई चक्कर घूमती है, जैसे ये यहाँ पर कोई वस्तु है इस तरह से, ये चौथाई चक्कर घूमेगी तो ये कहाँ पर आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी। ये चौथाई चक्कर पूरा करती है। तो इस तरह का जो कोण बनता है उसको हम क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं। तो इसमें भी देखिए जो डॉट डॉट के द्वारा अब ये रेखा दिखा रखी है, ये रेखा किस तरह का कोण बन रहा है इसमें, समकोण। दो रेखाओं के बीच में अगर इस तरह का झुकाव हो तो ये क्या कहलाता है, समकोण कहलाता है। अब इन चित्रों को ध्यान से देखिए। अब ये जो आकृति है कैसी है, समकोण। और इस तरह से जो कोण बनेगा जो चित्र में दिखाया हुआ है, ये समकोण से क्या है, छोटा है, तो क्या कहेंगे इसे, न्यून कोण। जो कोण समकोण से छोटा हो वो न्यून कोण कहलाता है। ये समकोण है। अब यहाँ से यहाँ तक जितने भी कोण बनेंगे वो समकोण से छोटे होंगे।
जैसे इस तरह का, इस तरह का या इस तरह का, जितने भी कोण बनेंगे समकोण से छोटे होंगे जो, वो कहलाएँगे न्यून कोण। दूसरा जो चित्र है इसमें आपको, आप इसे बहुत अच्छी तरह से पहचान गए होंगे कौन सा कोण है, समकोण है। फिर देखिए तीसरे चित्र में ये जो कोण की रेखा है, ध्यान से देखिए, अब इसका झुकाव समकोण से ज़्यादा है। जो इस तरह से डैश डैश के रूप में रेखा दर्शाई गई है, ये कैसा कोण है, समकोण। और जो समकोण से अधिक हो, ज़्यादा हो, वो क्या, कौन से कोण होते हैं, अधिक कोण। देखिए हमने पहले भी पढ़ा था कि जब दो सरल रेखाएँ बिल्कुल इस तरह से एक सीध में हों तो जो कोण बनता है वो कौन सा होता है, सरल कोण। इस तरह की आकृति में जो कोण बनेगा वो होता है सरल कोण, या हम इसको ऋजु कोण भी कहते हैं। तो जो अधिक कोण होता है वो समकोण से तो क्या होगा, बड़ा, और सरल कोण से क्या होगा, छोटा। यानी इस, अब देखिए ये समकोण है और ये सरल कोण है, इसके बीच में जितने भी कोण बनेंगे ये सारे क्या हैं, अधिक कोण हैं। समकोण से अधिक हो और सरल कोण से छोटे हों, वो कोण क्या कहलाते हैं, अधिक कोण कहलाते हैं। एक बार फिर से देखिए, इस तरह की आकृति है, वो कौन सा कोण है, समकोण। और समकोण से छोटे कोण क्या कहलाएँगे, न्यून कोण। और समकोण से बड़े कोण क्या कहलाएँगे, अधिक कोण। एक बार हम फिर से इसका अभ्यास करते हैं और फिर इससे जुड़े हुए प्रश्न हल करेंगे। तो मैं कुछ आकृतियाँ बनाऊँगी, रफ आकृतियाँ बना रही हूँ, आप मेरे साथ साथ उसको पहचान कर उसका नाम आपको बोलना है। तो देखिए इस तरह की जो आकृति हो, पहचानिए इसे ध्यान से, किस तरह का कोण है ये, समकोण। अब देखिए ये जो रेखा है इसके दो बिंदु हैं, ये रेखाखंड, एक बिंदु ये और एक ये। अब इस बिंदु पर भी कोण बन सकता है और इस पर भी कोण बन सकता है। तो ये कोण है, ये भी क्या है, समकोण है। आपको इसके झुकाव को पहचानना है, कौन सा कोण है ये, समकोण।
अब देखिए, ये जो कोण है, पहचानिए इसे, इस आकृति को, किस तरह का कोण है ये। देखिए, समकोण ऐसे बनेगा और इसका झुकाव क्या है, समकोण से कम है। तो जो समकोण से छोटे हों वो क्या होते हैं, न्यून कोण। तो ये भी क्या है, एक न्यून कोण है। ये भी एक न्यून कोण है, ये भी एक न्यून कोण है। यानी जो समकोण से छोटे हों वो क्या होंगे, न्यून कोण होंगे। अब ये भी क्या है, न्यून कोण है, ये भी एक न्यून कोण है। तो आपको याद रखना है जो समकोण से छोटे होते हैं वो न्यून कोण होते हैं। अब देखिए इस आकृति को देखिए, किस प्रकार का कोण है ये। अब ध्यान से देखिए इसका झुकाव। अगर हम समकोण बनाएंगे तो वो किस तरह से बनेगा, समकोण की आकृति इस तरह से होगी। अब इसके झुकाव को ध्यान से देखिए, ये समकोण से क्या है, देखिए इधर है, अधिक है, समकोण से क्या है, अधिक है। तो समकोण से बड़ा कोण हो वो कौन सा होता है, अधिक कोण। और सरल कोण इस तरह से होगा। तो अब देखिए ये क्या है, सरल कोण से तो छोटा है और समकोण से क्या है, बड़ा है। तो ये होगा अधिक कोण। अब इस आकृति को देखिए, ये भी क्या है, समकोण से बड़ा है, समकोण से अधिक है इसका मान, तो ये क्या है, अधिक कोण है। इस आकृति को देखिए, ये भी किस तरह की है, अधिक कोण है। तो आपको ध्यान से समझना है इसे। अब देखिए हम इसके प्रश्न हल करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, आपकी बुक में पेज नंबर पचानवे पर है कि नीचे दी गई ज्यामितीय आकृतियों में सभी कोणों को पहचान कर उन्हें न्यून कोण, समकोण अथवा अधिक कोण के रूप में चिन्हित कीजिए। अब इस पहली आकृति को देखिए, इसमें तीन कोण हैं, ए, बी और सी। हमें तीनों को पहचान कर बताना है कि वो न्यून कोण है, समकोण है या अधिक कोण है। तो कोण बी को देखिए, इस तरह की आकृति है इसमें। तो देखिए इसका ध्यान से देखिए इस आकृति को किस तरह की है ये, समकोण से क्या है, छोटी है। अगर हम समकोण बनाएँगे तो इस तरह से बनेगा और ये समकोण से कम है तो क्या है, ये न्यून कोण है। कोण बी किस तरह का कोण है, न्यून कोण है। इसी तरह से सी को देखिए, इसका झुकाव भी क्या है, समकोण से कम है, तो ये भी क्या है, एक न्यून कोण है। समकोण इस तरह से होगा और ये देखिए ये क्या है, समकोण से कम है। देखिए यहाँ तक ये सारे, ये समकोण है और इसका झुकाव देखिए इससे क्या है, कम है, तो कोण सी भी क्या है, न्यून कोण है। इसी तरह से जो कोण ए है वो भी न्यून कोण है। अब देखिए ई, एफ और डी, ये जो त्रिभुज है इसमें कोण ई को देखिए, कोण ई ये क्या है, समकोण से छोटा है। देखिए इसकी आकृति किस तरह की है, इस तरह की, समकोण से छोटा है ये। और इसी तरह से जो एफ है, अब ये देखिए किस तरह का कोण है ये, इस तरह की जो आकृति है समकोण है, तो कोण एफ क्या है, समकोण। अब कोण डी को देखिए, ये क्या है, न्यून कोण है। अब अगली जो आकृति है जी, एच, आई और जे, इसके चारों ही कोण देखिए किस तरह के हैं, समकोण हैं। तो कोण जी भी समकोण, एच, आई और जे, ये चारों ही क्या हैं, समकोण हैं। तो आपको इनके उत्तर लिखने हैं नीचे इसके कि कोण ए बराबर न्यून कोण, इस तरह से फिर लिखेंगे कोण बी बराबर न्यून कोण, कोण सी बराबर न्यून कोण। इसी तरह से आकृति दो के जो सभी कोण हैं उनको भी आप न्यून कोण, समकोण और अधिक कोण के रूप में लिखेंगे। अगला प्रश्न देखिए, आपको तीन आकृतियाँ दिखाई हुई है, इसमें से आपको न्यून कोण वाले शीर्ष या कोने छांटने हैं, समकोण और अधिक कोण वाले शीर्ष और कोने हैं वो आपको इस रिक्त स्थानों में लिखने हैं। तो पहले जो आकृति है उसमें देखिए एल, एम, एन और के, ये चार शीर्ष हैं, चार कोण हैं इसमें। तो एम को देखिए किस तरह की आकृति है इसकी, इस तरह का बन रहा है, तो ये न्यून कोण है। इसी तरह से जो एन है वो देखिए अब जो कोण एन है, ये देखिए इस तरह से। अब अगर हम समकोण खींचेंगे इसमें से तो इस तरह से बनेगा। अब इसका झुकाव देखिए, समकोण से क्या है, अधिक है, तो ये कोण अधिक कोण है। तो जो न्यून कोण वाले शीर्ष हैं वो आप न्यून कोण वाले में लिखेंगे, जैसे एम इसमें लिखेंगे और एन क्या है, अधिक कोण है, तो एन है वो इसमें लिखेंगे। इस तरह से आप इनको अलग अलग छांट कर लिखेंगे। अब देखिए जो एन है, एल है, जो कोण के है, अब वो देखिए, इसको भी आप देखिए, जब हम इसमें समकोण बनाएँगे तो इस तरह से बनेगा। तो ये भी समकोण से क्या है, अधिक है, तो कोण जो के है वो भी अधिक कोण वाले शीर्ष में आएगा। इसी तरह से जो आकृति दूसरी आकृति है P Q R S O, इसमें देखिए क्यू को, अब इसका जो ध्यान से देखिए जो आकृति बन रही है किस तरह की है, ये अधिक कोण है, समकोण से अधिक है। इसी तरह से जो क्यू है ये भी क्या है, अब देखिए जब हम समकोण बनाएँगे इसमें तो इस तरह से बनेगा और इसका झुकाव अब देखिए समकोण से क्या है, ज़्यादा, तो ये अधिक कोण है। तो इसमें जो बाकी के ओ, पी और एस हैं ये भी अधिक कोण में है। इसी तरह से जो तीसरी आकृति है, अब इसमें यू को ध्यान से देखिए, इस तरह की आकृति बन रही है इसमें, तो क्या है ये, समकोण है। इसी तरह से टी है, उसकी आकृति देखिए इस तरह से, तो ये भी समकोण है। तो आप इनके जो शीर्ष हैं उनको जो न्यून कोण है वो न्यून कोण वाले में लिखेंगे, जो समकोण है वो, जैसे अब यू और टी समकोण है तो यू और टी इसमें आएँगे, और वी है ये न्यून कोण है तो ये न्यून कोण वाले में लिखेंगे। तो इस तरह से आप इनको अलग अलग छांट कर लिखेंगे। आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और ये जो अभ्यास प्रश्न है इन्हें आप कॉपी में हल करेंगे। धन्यवाद।